हर महिला के शरीर में कुछ हैसे लक्षन होते हैं जो उनके स्वास्त को बताते हैं इसी तरह से इन फोर्टिरिटी की प्रॉब्लम भी अगर आपको है तो आपका शरीर आपको बताएगा और ये तब पता चलेगा जोब आप आज का वीटियो देखेंगे समझेंगे लक्षनों के साथ साथ हम उसके समाधान की भी बात करेंगे जिसमें कहीं से कहीं तक किसी दवा का उपयोग नहीं है कि वह लाइफ स्टाइल और डाइट थेरेपी का इस्तेमाल किया गया है हलो आपरिवन स्वागत है आपका यूट्व साहली चैनल में और आज हम एक इंट्रेस्टिंग एक रोचक और महत्वपूर्ण विशय पर बात करने वाले है आपके शरीर में ऐसे कौन सेलक्षन होते हैं जो बताते हैं कि आपको इन फोटिलिटी की प्रॉब्लम है आईए उन विशयों को समझते हैं और उनके समाधान को बेजाते हैं जो आप खुद से कर सकती हैं और अच्छा स्वास्त पास सकती हैं और अपनी इन फोटिलिटी की प्रॉब्लम को सॉल कर सकती हैं सबसे पहली और आज की समय में बड़ी कॉमल प्रॉब्लम हो गए है लाक ओफ वजाइनल डिस्चारज नहीं आता सही से नहीं आता पीरेट के बाद डिस्चारज आता है और अगर आपको सर्वाइकल म्यूकस नहीं बन रहा या पिर आपको डिस्चारज नहीं हो रहा अत्क समधान की बात हम आगे करेंगे। दूसरा लक्षन है संपर्क के समय दर्द होना, ड्राइनस रहना और बहुत ही अनॉइड, इरिटेटेड महसूस करना। तो हो सकता है कि आपके हस्बिन के साथ आपकी बॉर्णिंग उतनी अच्छे ना हो। आप तनाव में है या कुछ ऐसा मसला है जो इमोशन को नरिश नहीं कर पा रहा है। तो इस साइकोलोजिकल भी होता है, लेकिन अगर आपके शरीव में मीनोपॉस के लक्षन समय से पहले आ गए हैं, जो 45 के आसपस होने चाहिए, वो आपको 35 के आसपस भी आने लगे हैं, 30 के आसपस आने लगे हैं, तो भी ऐसी प्रॉब्लम होती है, तो इसका हल भी हम आगे जानने वाले हैं। आपको पता ही नहीं चलता कि मेरा ओविलेशन कब हो रहा है, क्योंकि डिश्चार्ज अगत नहीं होगा अगर शरीप में, तो आपको कैसे पता चरहेगा कि आप आप ओविलेज कर रही हैं। आपके मासे चक्र अनियमित पीरेड इसका लखशनाता है। या फिर शरीर पे इंफ्लामेशन होना। पेड जो है लोवर अब्डमन जो है आपको जहां पे रिप्रदक्टिव और्गन्स होते हैं। आपको उसमें इंफ्लामेशन लगता है। आपका वज़न तेगदी से बढ़ रहा है। कुछ immunity related issues हो सकते हैं, कुछ metabolism related issues हो सकते हैं। लेकिन ये बताते हैं बहुत clear हैं कि आपको समस्या है कर धरन करने में। तो आइए क्या समधान छुपा है इनका प्राकृतिक उन पे नज़र डालते हैं। सबसे पहला solution कि अगर आपको बचाइनल ड्राइनस है, समपर किसमें दर्द होता है, ड्राइनस रहती है, इरिचे-चेज महसूस करते हैं। बार-बार infection होता है, फटे दूद जैसा पनी जैसा दही जैसा डिश्चार्ज आता है। तो अपने निचले अंगों में आप और जान प्रेस कोकोनट ओयल अपलाई करें। दिन में दो-तिन बार जब भी वाश्रूम यूज करें। उसके बाद अपने बोड़ी को ड्राइ करें। ड्राइ करने के बाद हलका सा coconut oil दो चर्बूर फिंगर्स पे लेकर अप्लाई कर ले अपनी नीचली अंगों पर यह microbes को infection को बढ़ने से रोकता है टॉपिकली हम इसको यूज कर सेथे लेकिन लॉंग टम में क्या solution है सबसे पहली चीज कि अपना body pH ठीक करें body pH कैसे पता चलता है body pH का पता लगाने के लिए आपको खुद में तीन चीज़ें देखनी होगी सबसे पहले देखना है कि क्या खाना खाती मुझे बारीपन होता है अगर हां तो body pH ठीक है अगर आपको बार-बार acidity होती है थोड़ा सा कुछ आपने हवी खाए आपको acidity हुई तो आपको body pH ठीक है या फिर बार-बार आपको urine में infection होता है तो आपका body pH ठीक है अब इसके लिए alkaline food काने कुछ instant चीज़ें मैंने अपने वीडियो में शेर की है आप लगों से पहले water की infusions के बारे में बात की है पत्तेदार सबजियां हरी पत्तेदार सबजियां alkaline होता है हमको alkaline food लेना चाहिए जब आपकी body में acidity हो तेल मिर्च मचा ले जो body को acidic बनाते है इन food को थोड़े समय के लिए कम कर देना है या बंद कर देना alkaline food लेना है ताकि body normal हो फिर अपना स कि इसके आप साउफ का पानी ले सकते सुबह खाली पेढ़ सब्सक्राइब करने की पीजिए करने के वेडियो है उसे अप देखें समझे और बाड़ी पीच इसू को उसको देख कर हल करें परवाईकल म्यों नहीं बनता यानि की ovulation नहीं हो रहा है अगर हो रहा है तो हो सकत होर्मोन नहीं बन रहे हैं तो इसके स context करना है तो इसके लिए पुछ आप इंस्टिंट टाइप मेडीज कर सकते हैं ज्यसे सटेर enquैरसटे लिए हेरी टी के लिए आपके होर्मोन सकाशन दूलिद करना के लिए बहुत अच्छे होगी तप कर करें और तुछ करके और ऐली तो सम्य या कम से कम एक बार डेली उसको जरूर से भन और उसको से वन करें भग को वाले अभी इस्के अगर एग बंते ही नहीं है इस्ट्रोचलन होर्बों का स्थर बहut लो थो आप सांफ बॉर्टर सेस्तं पर शेये और उक्रा वाटर कर सकते हैं यह आपकी प्रॉब्रम्स को सॉल करने के लिए बहुत ही पुटेंशिल रेमेडी अगला स्टेप कि अगर इन सारी कंडिशन के होते वापका वजन बहुत बढ़ा हुआ है तो सबसे पहले वजन को कम करें थोड़ा एक्सराइज करें थोड़ा ड सब्सक्राइब करें जो इशू है जो पॉस्नल रिलेशन के इशू है उनको सॉल्व करें थोड़ा साथ टेंडर केर थोड़ा साथ जेंटल भी हैवियर आपको बहुत सारे चीज़ों को अच्छा कर देता है तो यह कुछ छोटे-छोटे तरीके हैं लेकिन अगर आपको इन काड़िंग आपको रिकमेंड किया जाएगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो दीचे लाइक का बटन है उसे जरूर दबाएं और हां आपके विचार आपके सुझाव हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट होते हैं उसे नीचे कॉमेंट सक्षन में लिखना बि बालाएं चेकर बालाएं बटन हे जाएं लिए धिया थे बालाएं आपके का बर्टोर्टेंग लिए उने है